Hello friends, my name is Kavita. आज मैं फिर से आप लोगों के सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आई हूँ। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है latitude, कि latitude क्या होता है। तो आइए समझते हैं latitude क्या होता है। सबसे पहले तो आप मेरे सबसे ऊपर वाले डायग्राम में ये देख पा रहे होंगे कि मैंने टू डी स्ट्रक्चर में एक सर्कल बनाया है। इस सर्कल के ऊपर मैंने इक्वेटर लिखा हुआ है ज़ीरो डिग्री पे और कुछ मार्किंग्स की हुई हैं। नॉर्दर्न साइड साइड में एन जो लिखा हुआ है वो मेरा नॉर्थ होगा और एस जो लिखा हुआ है वो मैंने साउथ को डिनोट किया है। और कुछ इस इस साइड में आप लेफ़्ट साइड में कुछ देख सकते हैं कि मैंने कुछ जोन्स लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आ, सबसे पहली बात तो ये कि मैं आपको क्लियर कर दूँ कि जो अर्थ है हमारी वो सर्कुलर इन शेप नहीं होती है, वो स्फेरिकल इन शेप होती है। जिस तरीके की ये बॉल है इस पर मैंने कुछ इस तरीके से मार्किंग्स की हुई हैं। तो सबसे मिडल वाली जो लाइन है आप उसको देख पा रहे होंगे, मैंने इक्वेटर लिखा है जिस पे भी मैं, जिसके ऊपर मैंने ज़ीरो डिग्री एंगल लिखा हुआ है, ठीक है। तो इक्वेटर जो है वो हमारा ज़ीरो डिग्री एंगल बनाती है और जो है इक्वेटर को आप कह सकते हैं कि ये लॉन्गेस्ट latitude है। इट मीन्स कि जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं, हॉरिजॉन्टल एंगुलर लाइंस जो होती हैं हमारी स्फेयर के ऊपर, अर्थ के ऊपर, तो आप उन्हीं को बोलते हैं लैटिट्यूड्स, ठीक है। अब ये लैटिट्यूड्स जो हैं कुछ ना कुछ एंगल्स बनाएँगे क्योंकि ये सर्कुलर शेप में नहीं है, क्योंकि ये स्फेरिकल इन शेप पे है अर्थ हमारी। तो जो ज़ीरो डिग्री पे है वो तो इक्वेटर हो गया हमारा, और जो 23.5 डिग्री ये नॉर्थ, एन मतलब नॉर्थ, नॉर्थ मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में अगर आप इस इक्वेटर को दो इक्वल हिस्सों में डिवाइड करेंगे तो जो अबव पोर्शन है, ये जो अपर पोर्शन है ये वाला, ये जो अपर अपर पोर्शन है आप देख सकते हैं ये वाला इक्वेटर के ऊपर वाला half of the above portion of the equator, तो आप उसको बोलेंगे नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, ठीक है। दैट इज़ वाई जो भी मैंने यहाँ पर एंगल्स लिखे हैं वो सारे के सारे एन से डिनोट किए हैं, एन मतलब नॉर्दर्न, नॉर्थ साइड। और सिमिलरली जो ये इक्वेटर के नीचे वाली साइड है, जो ये डाउनवर्ड साइड में जो पोर्शन है पूरा का पूरा, ये half of the downward side portion, इसको आप बोलेंगे southern hemisphere. That is why जो भी इस पे एंगल्स लिखे हुए हैं मैंने, ये सारे के सारे एस के साथ मतलब साउथ के साथ में ये डिनोट किए गए हैं। अब जो ज़ीरो डिग्री है उस पर तो इक्वेटर आ गया, और 23.5 डिग्री जो नॉर्थ है ये जो है हमारा ये tropic of cancer, tropic of cancer जो है ये लाइन है, ठीक है। अब सबसे पहला तो क्वेश्चन मेरा ये है कि इंडिया में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पास करती है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। और अगर इन दोनों में से जो भी लाइन पास करती है वो कितने स्टेट्स में से होकर के गुजरती है, आपको वो चीज़ भी बतानी है, ओके। तो ये क्वेश्चन आपका है, आप इसे नोट कर लीजिए और आप मुझे इसका आंसर फाइंड आउट करके मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना आप कमेंट सेक्शन में। और ये जो है हमारा यहाँ पर साउथ साइड में भी 23.5 डिग्री साउथ है, नॉर्दर्न साइड में जो है 23.5 डिग्री नॉर्थ उसको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलेंगे। और सिमिलरली जो साउदर्न पॉइंट में जो पॉइंट है हमारा 23.5 डिग्री साउथ पे, उसको ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन बोलेंगे, ओके।
अब जो मैंने कुछ जोन्स बताए हुए हैं आपको, अब देखिए ज़ीरो डिग्री ज़ीरो डिग्री से लेकर के twenty three point five degree north और ये सिमिलरली इन द साउथ तो ये वाला जो पूरा पोर्शन है, ये वाला ये वाला जो पूरा पोर्शन है, इसको आप क्या बोलेंगे? ट्रॉपिकल जोन ठीक है? और जो 23.5 डिग्री साउथ से लेके 66.5 डिग्री साउथ तक ये वाला जो पोर्शन है इन दोनों के बीच का, इसको बोलेंगे temperate zone. Similarly in the northern hemisphere आप 23.5 डिग्री नॉर्थ से लेकर के 66.5 डिग्री नॉर्थ तक जो आपका पोर्शन है पूरा का पूरा, इसको आप टेम्परेट जोन बोलेंगे। और जो सबसे ऊपर वाला पोर्शन है 66.5 डिग्री साउथ से लेकर 90 डिग्री साउथ तक, ये आपका पोलर जोन हो गया। Similarly in the northern hemisphere ऊपर वाला सबसे अपर पोर्शन जो है आपका पोलर जोन हो गया। अब क्या रीज़न है कि इन जो ये जो हमारे पोर्शंस हैं इनको ट्रॉपिकल जोन या फिर टेम्परेट जोन या फिर पोलर जोन में डिवाइड करने का। तो आइए हम इस चीज़ को समझते हैं हमारे नेक्स्ट डायग्राम से। मान लीजिए कि ये सन है, सन की किरणें जो हैं वो हमारी अर्थ के ऊपर पड़ रही हैं, ये हमारी अर्थ है, अर्थ के ऊपर जो है हमारी सन रेज इंसिडेंट हो रही हैं। अब आप देख सकते हैं कि जो मिडिल वाला मिडिल वाला पोर्शन है, जो कि इक्वेटर आप जिसको कि आप ऊपर वाले डायग्राम में समझ चुके हैं कि इक्वेटर ज़ीरो डिग्री जो है हमारा इक्वेटर बनाती है, ज़ीरो डिग्री का एंगल। अब जो ये ज़ीरो डिग्री जो है हमारा, जहाँ पर हमारा पोर्शन शो हो रहा है, आप उस एरिया में आप देख सकते हैं कि इतने इतने पोर्शन के अंदर जो ये 23 degree twenty three point five degree north और 23.5 डिग्री साउथ तक जो है हमारे जो इंसिडेंट रेज हैं वो बिल्कुल सीधी सीधी जो है किरणें अर्थ के ऊपर पड़ेंगी। सीधी रेज जो हैं जब इंसिडेंट होंगी तो वो ज़ीरो डिग्री का एंगल बनाएँगी अर्थ के साथ में। और आप देख सकते हैं कि गर्मियों के टाइम पर जब बिल्कुल ट्वेल्व ओ क्लॉक होता है और जब सन बिल्कुल आपके सर के ऊपर होता है, उस टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, क्योंकि जो किरणें जो हैं वो सीधी आपके ऊपर पड़ रही हैं, उनका जो है एंगल बिल्कुल ज़ीरो डिग्री है और उस टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा गर्मी इसलिए पड़ती है क्योंकि बिल्कुल मिनिमम डिस्टेंस उसको कवर करना पड़ रहा है। क्योंकि ये देखो थोड़ा स्फेरिकल इन शेप है हमारी अर्थ और ये मिडल पोर्शन जो है थोड़ा सा सन की तरफ है और इस पोर्शन के ऊपर जो है सन की किरणें भी बिल्कुल सीधी पड़ रही हैं, ठीक है। ये बिल्कुल सामने है इसके, ये वाला पोर्शन बिल्कुल सामने होने के कारण इसका जो है ज़ीरो डिग्री एंगल बन रहा है और इसका जो है बिल्कुल जो सन रेज है वो बिल्कुल सीधी इंसिडेंट हो रही हैं और ये ज़ीरो डिग्री का एंगल बना रही हैं। तो इसका मतलब इस वाले पोर्शन में जहाँ पर सीधी किरणें पड़ रही हैं, इस वाले पोर्शन में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी as compare to the upper portion. Upper portion दोनों साइड में, नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फेयर में, दोनों साइड में, जहाँ पर कि ये वाला जो रीजन है, ये वाला, इस वाले रीजन में जो है जब सन रेज जा रही हैं, एक तो उनको बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है क्योंकि सन जो, क्योंकि अर्थ की जो शेप है वो थोड़ी सी इस तरीके से टिल्ट होती जा रही है, ऐसे करके स्फेरिकल इन शेप है ना, तो बीच में से बल्ज आउट होगी।
स्फेरिकल इन शेप है तो बीच में से थोड़ी सी बाहर की तरफ निकली हुई है और ऊपर की तरफ जाते जाते आप देख रहे हैं कि एक डिस्टेंस ऐसे करके ऐसे ऐसे होते होते मिनिमम होते जा रहा है, ठीक है। तो ये जो है थोड़ा सा डिस्टेंस इस तरीके से जा रहा है, इस तरी-, इस तरीके से जा रहा है, ठीक है, कम होते जा रहा है। तो आपको जो है इस वाले पोर्शन में काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस भी कवर करना पड़ रहा है और बहुत ज़्यादा एंगल भी बना रहा है, ठीक है। तो इस पोर्शन के कंपैरेटिवली इस पोर्शन में कम गर्मी पड़ेगी, इसीलिए इन दोनों पोर्शंस को एक दूसरे से अलग-अलग डिस्टिंग्विश करने के लिए हमने इस वाले पोर्शन को नाम दे दिया ट्रॉपिकल जोन, ठीक है। और ये वाला जो ऊपर वाला पोर्शन है जहाँ पर थोड़ी सी कम गर्मी पड़ रही है एज़ कंपेयर टू the सीधी किरणें जहाँ पर पड़ रही हैं जिस पोर्शन में, इस पोर्शन को बोला जाता है टेम्परेट जोन, ठीक है। टेम्परेट का मतलब कम गर्मी है और ट्रॉपिकल का मतलब है ज़्यादा गर्मी है। इक्वेटर का तो मतलब ही वो है कि बहुत ज़्यादा गर्मी है, ओके। और जो हमारा पोलर रीजन है, बिल्कुल अपर पोर्शन है जो पोलर रीजन जो है, उस रीजन में तो बहुत ही कम गर्मी पहुँच पा रही है, क्योंकि एक तो इंसिडेंट रेज को डिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा कवर करना पड़ रहा है और दूसरी बात कि वो बहुत ज़्यादा एंगल्स भी बना रही हैं। जब वो बहुत ज़्यादा एंगल भी बनाए और बहुत ज़्यादा डिस्टेंस भी कवर करे तो वहाँ पर ना के बराबर ही मेरे ख्याल से सन की किरणें जो हैं अपनी गर्मी पहुँचा पाएँगे, ठीक है। तो इस वजह से इस वाले पोर्शन में तो बिल्कुल भी गर्मी नहीं होगी। That is why this region is called the polar zone, ठीक है। तो अब समझ आप लोगों को अब समझ में आ रहा होगा कि इस वाले रीजन को ट्रॉपिकल जोन क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर सीधी किरणें पड़ रही हैं, ज़ीरो डिग्री का एंगल बन रहा है और बहुत ही कम डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है। दैट इज़ वाई ये वाला रीजन जो है बहुत ज़्यादा गर्म होगा as compare to the temperate zone. और टेम्परेट जोन में तो फिर भी थोड़ा, थोड़ी बहुत गर्मी है, पोलर जोन में तो उससे भी कम गर्मी है। तो आप जैसे जैसे आप इक्वेटर से, इक्वेटर से आप जो है पोलर की तरफ, पोलर जोन की तरफ आप जैसे जैसे मूव करेंगे तो आपको गर्मी कम लगती जाएगी, मतलब टेम्परेचर डिक्रीज़ होता जाएगा। इस डायग्राम से आप ये कंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो ये लिखा हुआ है एट इक्वेटर की जो सन रेज हैं वो डायरेक्टली फॉल करती हैं इन द स्ट्रेट लाइन, तो आप इसको समझ सकते हैं कि किस तरीके से मैंने थोड़ा सा जो चीज़ आपको समझाई है बोल करके वो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इंग्लिश में लिख दिया है। आ, तो फ्रेंड्स, मेरा जो है टाइम का थोड़ी सी शॉर्टेज होने की वजह से मैं आप लोगों को ये आगे ये चीज़ समझाती कि जो ये अर्थ है हमारी वो अपनी एक्सिस पे थोड़ा सा स्ट्रेट ना रह करके थोड़ी सी टिल्टेड रहती है। उसी टिल्ट पोजीशन की वजह से जो है हमारे सीजन्स चेंज होते हैं, ओके। तो आ, वो जो सीजन्स हैं किस तरीके से वेरी करते हैं वो मैं आपको कल की वीडियो में पूरा अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करूँगी। और प्लीज़ आप लोगों को अगर इन दोनों डायग्राम में से जो कुछ भी समझ में नहीं आया, प्लीज़ मुझे let me know in the comment section कि आप लोगों को क्या चीज़ नहीं समझ आई। प्लीज़ आप लोग मुझसे कुछ भी तरीके के कैसे भी डाउट आप मुझसे पूछ सकते हैं। और this is for all today. अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.